अभी तो गडकरी जी सबसे ताजा ताजा अग्निवीर बने हैं, नहीं अभी बहुत लोगों को बनना है। इससे पहले आडवाणी जी बन गए, उसके बाद रविशंकर प्रसाद बन गए, अभी बहुत लोगों को अग्निवीर बनना है। दो ही लोग रहेंगे, चाचा और भतीजा। चाचा हवाई जहाज से वास्को डी गामा की तरह पूरा दुनिया का चक्कर लगाएंगे और भतीजा जो है गुगली फेंकेगा आईपीएल में, और चाचा फिर मंच पे जाकर के भाषण देंगे कि परिवारवाद देश की सबसे बड़ी समस्या है। अमित शाह जब बोलता है कि परिवारवाद देश की सबसे बड़ी समस्या है, तो मेरे मन में आता है कि जय शाह को वो रेलवे प्लेटफॉर्म से उठा करके लाया है, उसी का बेटा है ना, कोई शक है? जय शाह किसका बेटा है? अमित शाह का ना। तो बीसीसीआई सेक्रेटरी परीक्षा देकर के बना है, कंपटीशन दिया था क्या? एसएससी का एग्जाम, यूपीएससी लिखा था, कैसे बन गया? वो परिवारवाद नहीं है, बेईमानी, नकली चाणक्य। हम Bihar से हैं, असली चाणक्य वहां पैदा हुए थे। देखे Bihar में क्या हुआ, देखे Maharashtra का बदला नितिन साहब हम लोग एकदम भिजा के ले लिए हैं। चाणक्य वो परिवारवाद नहीं है। अनुराग ठाकुर यूपीएससी किया था, उसका बाप नेता नहीं है। और ये जो Karnataka का मुख्यमंत्री है उसका बाप नेता नहीं था। अब पीयूष गोयल उसका बाप नेता नहीं था। बेईमानी। राज, राज, राजनाथ सिंह का बेटा एमएलए नहीं है। तो भाजपा का परिवारवाद परिवारवाद नहीं है। और कांग्रेस के दो दो प्रधानमंत्री ने अपनी जान दे दी तो आप हमको परिवारवादी बोल रहे हैं। दो प्रधानमंत्री ने अपनी जान गंवाई है इस देश के लिए, उसको आप परिवारवाद बोल रहे हैं। और अपने बेटा को बीसीसीआई का सेक्रेटरी बना रहे हैं, यह परिवारवाद नहीं है, यह बेईमानी है। मैं कांग्रेस के एक एक कार्यकर्ताओं को कहता हूं, इन बेईमानों के सामने झुकिए मत, इन झूठों के सामने रुकिए मत। अगर ये टोके तो इसको पलट करके सवाल पूछिए, सवाल पूछिए इस बात का। जब हम दंगा की बात करते हैं तो ये हमको चौरासी याद दिलाते हैं। देश के प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह चौरासी में जो हुआ उसके लिए देश की संसद में खड़ा होकर के देश के सिखों से माफी मांगा।
है हिम्मत? मांगेंगे नरेंद्र मोदी 2002 के लिए देश के मुसलमानों से माफी? ये सवाल मैं पूछना चाहता हूं। अगर हमसे कोई गलती हुई है तो ये देश हमारा है, इस देश से हम हाथ जोड़ करके माफी मांगने के लिए तैयार हैं। मांगेंगे माफी कि प्रधानमंत्री जब नारी सम्मान की बात कर रहे थे, बलात्कारियों को संस्कारी बताया जा रहा था, मांगेंगे इस बात के लिए माफी? मांगेंगे इस बात के लिए माफी कि आज एक एक चीज पे भाजपा पूरी तरीके से एक्सपोज हो चुकी है, एक एक चीज पे। अरे आप हमको हरा दिए साहब, 15 साल से नागपुर में हम नहीं हैं। पूछिए अपने नागपुर के बासिंदों से कि बन गई सड़क, हो गया सारे समस्या का समाधान, हो गए आपके सारे तकलीफ दूर। आपने कांग्रेस को अपने दिल से दूर किया। याद रखिएगा, अपना अपना होता है, अपना अपना होता है। कांग्रेस इस देश की पार्टी नहीं है, इस देश का इतिहास है, वर्तमान है, भविष्य है। इस बात को याद रखिएगा, क्योंकि इस देश में जो हमको जिम्मेवारी दी है, उस जिम्मेवारी को निभाते हुए हमने कुछ सही किया, कुछ गलत किया, इस बात को हम स्वीकार करते हैं। लेकिन हमको गाली दे के, हमको बदनाम करके, हमारे बारे में झूठ बोल करके आपने जिनको अपना आशीर्वाद दिया, वो तो देश ही नहीं रहने देंगे, इस बात को याद रखिएगा। आज जिस तरीके से एक एक चीज का, एक एक चीज का कत्लेआम किया जा रहा है, वो अपने आप में एक बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है। मीडिया के लोग यहां बैठे हुए हैं, सवाल पूछते थे ना मनमोहन सिंह से, नहीं पूछते थे? हवाई जहाज में बैठ करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे। सवाल आप हवाई जहाज में बैठ करके प्रधानमंत्री से पूछते थे, जो मन होता था वो करते थे। जब इंदिरा जी ने आपातकाल लगाया था तो पत्रकारों ने उसके विरोध में संपादकीय पेज को खाली छोड़ दिया था। है हिम्मत आज? पूछिएगा सवाल, सवाल पूछिएगा ना तो आपके भी दफ्तर पर ईडी का रेड होगा, इस बात को याद रखिएगा। सवाल पूछिएगा ना तो आपका भी फोटो मूरी आपका लगा देगा और देह किसी और का लगा देगा, सर आपका और तन किसी और का, आपको भी बदनाम किया जाएगा, आपको भी धमकी भरे ले पत्र लिखे जाएंगे, आपके भी परिवार के लोगों को परेशान किया जाएगा, आपको भी सोशल मीडिया पे गालियां निकाली जाएगी। और प्रधानमंत्री ने आज तक एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है?
कहते थे मनमोहन सिंह मौन मोहन सिंह हैं, यही बोलते थे ना। और ये हर दिन जो रेडियो पे जाकर के मन की बात करते हैं, पत्रकारों से आकर के देश की बात क्यों नहीं करते हैं? ये सवाल इनसे पूछना चाहिए कि नहीं पूछना चाहिए? है हिम्मत, करेंगे प्रेस कॉन्फ्रेंस। किसको देते हैं बाइट? अक्षय कुमार को। और अक्षय कुमार क्या पूछता है? प्रधानमंत्री जी आप आम काट करके खाते हैं कि चूस करके खाते हैं? खाते कहाँ हैं, निगल जाते हैं। खुल जा सिमसिम बोलते हैं और शाम आम सीधे थाली से उठ करके उनके पेट में चला जाता है। बताइए, देश के प्रधानमंत्री से इस सवाल का क्या मतलब है कि आप आम कैसे खाते हैं? अरे आपको जैसे मन हो वैसे खाइए। आप इस सवाल का जवाब दीजिए ना कि आरबीआई कह रही है कि अगर बैंकों को इसी तरह से निजीकरण किया गया तो देश को इसके परिणाम खतरनाक भुगतने पड़ेंगे। आरबीआई अपना रिपोर्ट जारी कर दी, फिर सरकार का दबाव आया और आरबीआई ने अपना रिपोर्ट वापस ले लिया। इसीलिए आज हमारे कांग्रेस पार्टी के नेता ने कहा कि आरबीआई का मतलब पहले होता था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, अब हो गया है रिवर्स बैंक ऑफ इंडिया। और जो लोग विरोध करते हैं उनको पद से हटा दिया जाता है। आरबीआई ने कहा कि नोटबंदी का फैसला हमारा नहीं था। आरबीआई ने कहा कि नोटबंदी अगर होगी तो अर्थव्यवस्था को इसको गंभीर परिणाम भुगतने पड़ेंगे। और तब रात को आए अचानक से और कहा कि आज से 500 और 1000 का नोट बंद, बंद हो गया। दावे क्या किए गए कि इससे आतंकवाद की घटना रुक जाएगी, नक्सलवाद की घटना रुक जाएगी, काला धन वापस आ जाएगा। तो पहला सवाल कि नोटबंदी हो गई, आतंकवाद की घटना रुक जानी जाए चाहिए थी, तो पुलवामा करने के लिए इनका चचा लोग आया था, कौन था? देश में नक्सलवाद की घटना कैसे हो रही है? और काला धन अगर वापस आ गया है तो आपके खाते में 15 लाख रुपया पहुंच जाना चाहिए था ना। ये बोले कि काला धन स्विस बैंक में जमा है, काला धन स्विस बैंक में जमा है और लाइन लग गया है एसबीआई के बाहर, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बाहर। नोटबंदी के दौरान सैकड़ों लोगों की जान चली गई। जो छोटे-छोटे व्यापारी हैं, जो नगद का धंधा करते हैं, उनका धंधा तबाह हो गया। उसके बाद जीएसटी लेकर के आए, क्या बोल करके कि वन नेशन वन टैक्स होगा। सुनने में कितना बढ़िया लगता है, वन नेशन वन टैक्स होगा। अगर वन नेशन वन टैक्स है तो Maharashtra में डीजल का अलग दाम और Bihar में डीजल का अलग दाम क्यों है?
है कि नहीं है? क्यों अलग अलग दाम है? तब कहते हैं कि कच्चे तेल की कीमत बढ़ गई है, इसीलिए पेट्रोल और डीजल महंगा हो गया है। तो अभी कच्चे तेल की कीमत घट गई है तो पेट्रोल और डीजल सस्ता हुआ है क्या? जब कच्चे तेल की कीमत घटती है तब यह कीमत नहीं घटाते हैं, लेकिन कच्चे तेल की कीमत अगर बढ़ गई है तो उसके आधार पर यह महंगाई को डिफेंड करते हैं। एक भाजपा का समर्थक महंगाई को ऐसे डिफेंड कर रहा था, हमने कहा कि रे भाई तुम अपना वाला चश्मा हमको दे दो, तुम्हारा चश्मा लगा देते हैं तो हमको महंगाई भी अच्छा लगने लगेगा। आज से पहले देश के इतिहास में ऐसा कब हुआ था कि महंगाई के फायदे गिनाए गए थे? ऐसा हुआ था क्या? जब रुपए ऐतिहासिक तौर पर डॉलर के मुकाबले।